हेलो एभीवान गूड मॉर्णिंग कैसे हैं आप लोग कमेंट करके जरूर बताईएगा तो श्वागत है आपका हमारी चैनल में तो आज का वीडियो मैं अभी मॉर्णिंग से स्टार्ट कर रहे हूं आज मैं आप लोग की साथ करने वाली हूं कुछ टिप कुछ हैबिट्स जो मैं डेली बेसिस पर अपने डेली रूटिंग में यूज करती हूं जिसे क्या होगा आप आपका घर हमेशा नेट और क्लीन रहेगा आप थोड़ी से समय बस फाइब मिनट टेन निट हर चीज पर देदे थे थोड़ा सा तो आपका घर हमेशा और रहेगा और यह रूट करेंगे अगर हाथ हो हाथ कर लेंगे तो हमारा कीचन उसी समय क्लीन हो जाएगा उठते ही बेट हम लोग नहीं बनाते हैं छोड़ देते हैं अच्छा बाग में करेंगे तो यह सब 6 बीट्स हैं तो आपको डेली बेसिस पर अपने रिवलर लाइप में यूज करना होगा ज इससे क्या हो कोई भी वीडियो में अपटलोड करूं तो सबसे पहला नोटिफिकेशन चाहिए और आप लोग हमारे वीडियो को full watch करें तो इसी तरह हमारे, वीडियो को आप देखते हैं, सपोर्ट करतेर रहे हैं चलिए start करते हैं वीडियो , तो चलिए, सबसे पहले तो आप बेट सी बीदफ मी चेंज कर सकते हैं। अधराज इसको बेट को ठीक करके ब्लांकेट को फोल्ड करके रखते हैं। यह देखे इसे हमारा बेट हो जाता है तो फिर में फोल्ड करना पड़ता है। और बेट को ठीक करना परता है यह देखिए यह हमारा बेट टियार हो गया है यहाँ पर आप यह सब देख रहे हैं कि बच्चे जाने के बाद हमारा घर कैसा अस्त बैस्त हो जाता है एक तम तो हमारा भी कीचन पूरा मिसी मिसी लग रहा है तो कुकिंग करने से पहले 5 मिनट अपनी कीचन को दे और सारे चीज को एरेंज कर दें क्योंकि सुबह-सुबह क्या होता है जब बच्चे जाते हैं तो हम इतने जल्दी जल्दी में रहते हैं कि सब समान हमारा इधर से उधर चला जाता है तो सबसे पहले हम लोग इसको क्लीन करेंगे उसके बाद ही एरेंज करते हैं पूरा जिससे क्या होगा हमारा कॉंटर टॉप दिखने में अच्छा लगेगा थोड़ा मेसी मेसी ना लगेगा तो चलिए पहले एरेंज करते हैं तो एरेंज करने से पहले पूरा लाइट पहले ओन कर लिया जा तो चलिए सबसे पहले कीचन के कॉंटर टॉ करते हैं इस तरह से हमें काउंटर टेबल रमेशा खाने से पहले खाना बनाने से पहले और खाना बनाने के बाद क्लिन कर देना चाहिए काउंटर डेवल पर कोई भी चीज और अरगनाइज करके रखें इस ताइप के बास्केट में रखें लेकिन इस तरह से बास्केट में रखेंगे तीसे क्लीन करने में आसानी होगा इसको जश्ट उठा के आप क्लीन कर सकते हैं नेका इधर उधर समाथाएगा एक एक करके सब्रेट को कोईंटर टॉप चर्फ यायगा तोसाथ सबसीलिए की ये चाहिए असे वर सब्सीजा ने खिरा करने के बाद किलीन कर लें और सुबह में कुछ नास्ता चाय बना वह आपका गीरा तो अराम से क्लीन कर लें उसके बाद कुछ नीचे गिरता है तो नीचे गिरता है। बनाने में यह वाले एरिया में भी जब कटिंग चॉपिंग करते हैं तो कुछ कुछ गिरते रहता और इस वाले एरिया में हमारा जब बरतन वास करते हैं तो पानी गिरता थी यह वाले एरिया को भी हमें क्लिंग करते रहना चाहिए लगे हाथो डेली का डेली वाइप कर दे मैं इसे डेली हैविक में रखती हूँ मॉर्निंग में इबनिंग में जब भी आप कुकिंग करें उसके बाद इसको इसके सिल्क को जरूर वएट कर दे एक बार तो हमारा नेश टिप है हमारा यह डिश्वासर को आपको रात में लोड कर देना है और और अन्लोड करते रहना है क्योंकि जैनरले क्या होता हम लोग बर शिप्तन रखते नहीं है फिर हम लोग बरतन दूल जाते हैं और इसी में राते हैं आसकल से हम लोग छोड़ देते हैं करेंगे करेंगे फिर हमारा बरतन बेसिल में जम्मा होते जाता है तो morning में सबसे पहला काम करें कि जो रात में आप बरतन लोड की है उसको अनलोड कर ले और जो हमारे स्रिंक में अभी breakfast के बरतन है उसको डालकर कीचेन को क्लिन कर ले तो ये हमारा daily habit में है कि रात में हम बरतन को लोड कर देते हैं morning उठते ही इसको अनलोड करते हैं तो इसे क्या होगा, फाइदा हमारा कीचन डेली बेसिस पर क्लीन रहेगा, अगर आपके पास डिस्वासर नहीं है, आप हैंड से वरतन हास को साथ से धोले, उसी समय धोले रात में बरतन आप धोके रख लें और कीचन को क्लीन रखें, और मॉर्णिंग के जो बरतन के जो कोई हमारा डेली रोत hora में आता है वाट आ राम कर देगे यों आसानी होता है कुपिन करने में भी बरतन वहाराम से निल जाते हैं इअ तो यहाब'd मैं अपने डेली रूटिन में सामिल की उलि यह कि डेली बतन को लोड अनलोड करना नेक्स्ट moss यह लोट करेंगे इससे और यह उन्धूर में यहाली अगर आपका खाली और क्लीन रहाएं तो आप रहली किन्गी शार गंदお願いします तो आप यहीं पी यूज करते हैं जो भी बरतन उगे रध होते हैं यह वाले एरिया को इस्पेसली अमें तर नीट एंड क्लीन रखना चाहिए तो जो बरतन डिस्वासर में जाने वाले थे उसको मैंने रख दिया और जो हास से दोने वाले उसको दोके अलग कर लेते हैं इसके बाद हमारा बेसिन क्लीन हो जाएगा इसको भी आप नौर्मली रूज करते रहें ऐसे ही क्लीन करेंगे तो आपका बेसिन वाला एरिया भी क् है जारक है आप इसी मेशन होता है तो बहुत जादा Resp pension से बाद i neighborhood हमेशन रेःए इस हमेशा चमकता रहे और इस तरह से हमें इसको वाइप कर देना है ताकि हमारा पानी का दाग हमारे नल पर ना लगे तो ये हमारा बेसिन नीट और क्लीन हो गया, कम्पलेट हो गया कले नेश चलते हैं गार्वेज वाला एरिया में इसको भी अमेशा हमको क्लीन करना चाहिए जैसे ही आप यहाँ पे गार्वेज रखते हो तो गार्वेज क्यों कि आप कीचन में रखते हो तो खाना का जितना भी पाटा फेकते हो तो वो क्या होता है इसमेल करने लगता है तो आपको करने क्या है तो मैं डेली वेसिस पर ये करती हूँ तो जब भी मैं आना का प्लास्टिक चेंज करती हूँ तो उसे पहले इसको क्लीन कर देती हूँ ताकि हमारा ये वाला सेक्टन बदबु ना करें एकदम क्लीन रहे जहां भी आप पच्रा फेखते हो तो देली आप क्लीन कर सकते हो अगर दो दीन में फेखते हो तो नियू प्लास्टिक लगा दे इसे क्या होता है नीचे के लेड़ में गंदगी वो जमा होते है जाता हो फिर इसमेल करने लगता और किरा टुझ करने चान्स हैं ये सिक्सिन हमेसा घ्ली करने चाहिए तो चलिए मैं इसको कुं ट्लीन करती हूं बाशिति यह देखिया पर यह मेरा irsiniz घीलत क्चरा है तो सबसे पहले करना है लिए को रिमॉव कर लिए के लिक रिमॉव कर लिए दिस्ते पर गीले हुई टीशु पीडिनपे थोड़ा सा लिक्वीड डाल देंगे हलका सा और इसको क्लीन करेंगे इससे क्या होगा जो इसमेल है वो चला जाएगा और मंसली आप इसे को धो सकते इसको वर्ष करते हैं और थोरी देर इसको ड्रय होने के लिए छोड़ दे तो मैं यह भी डेली बेसिस पेकर नहीं हो डिपेंस सकता है कि कच्रा दो दिन में फेकू जाहें एक दिन में फेकू मुझे इसको फीर करना है अधर्वाज आप नहीं करेंगे तो जैसे डेस्ट वीन का एरिया आप खोलेंगे तो बहुत ज्यादा है इसमेल क्लीन कर लें ताकि कीरा नहीं आएगा और आपको दिखने में अच्छा लगेगा हमारे रिया सोक दे अब इसमें प्लास्टिक लगा देते हैं अब बिल्कुल हमारे कीचन में इसमिल नहीं आएगा चुकि अच्छे ते क्लीन हो चुका है यह हैबिट को आप डेली रूटि करते हुआ नहीं अब इस तरह से आप अपने ऐब कर सकते हैं तो नहीं अदेली करती हूं रात में भी करती हूं सुभा ब्रेकवास्ट के बाद भी करते हुँ लंग करते हूं जिसे कि हमारा येवाला एरिया अच्छा दिखें और ये सोफा के आगे वाले टेवल को हम एक बार आपमी वजिन में क्लीट लेते हैं ताकि हमारा ये टेवल गंदा ना दिखें इसको भी हम डेली रूटीन में लाते हैं कि हम लोग यहां पर जब भी आते हैं चाई पीते हैं कोई समान रखते हैं तो वह गंदगी हो जाता तो इसको डेली हैजित में लाते हैं जैसे आप कटिंग कर रहे हो तो कटिंग करके आप प्लेटफॉर्म पे ना फेके एक बग्गेट ले लें कोई प्लास्टिक का या फिर यह इस टाइप से खेल लें इसमें आप वेट पार जैसे आप इसको इसमें फेके ताकि आपका काउंटर भी गंदा ना हो और मेंचे का इससे क्या होगा कि कुकिंग करते समय भी आपका कीचे पूरी तरह से क्लीन रहेगा तो यह भी आप डेली यूज में ऐसे याद करके यह हैविट को अपलाई करें तो जिससे आपका ही काम आसान होगा मेरा नेक्स टीप है जैसे आप कुकिंग कर रहे हो कुकिंग करने समय आप यह चमच से आप सबजी को मिक्स करते उसके बाद इसको रखने के लिए जगा चाहिए आप इधर उधर रखो गये तो आपके काउंटर गंदे हो जाएंगे इसलिए हमें एक प्लेट लेना जोर्ट यह वाले को अनबर को बसपूश्न करते जाएं ऐसे टक हमारा क्लीन रहे हैं डी मिकाप करने जाएं坐 को सारा समान आर असानी से डाइतो आव जैसा आपको सब्साहर आइन में से बासले समान को अउन्स करने हो चाहें सो इसे आपको आसानी होगा और कि अब करना है तो आप लोग अगर तैनि तो आप को दीतना ही आप मेक अप 5 मिनट देते हो दो मिनट आप मेक अप सारे सामान को एंच करके रख दो जहां से लिए वहां पर रख दो तो आप का जोगा इसा घर आपका अराम से धीन रहेगा तो मैं यह हमेशा करते हूं, मुझे बहुत ज्यादा है घर, इसके घर मेरा क्लीन डरता है, जो चीछा है तो आसानी से हमारा मिल जाता है, ने श्टीफ है हमारा बेसिं को, बेसिं को आप हमेशा क्लीन रखें, अगर आप क्लीन नहीं रखेंगे तो जितना भी पानी का धरबा जाता है, इस पर लगके आपका यह ब्लैक होते जाएगा, इसमें पूरा गंदगी कल्ट जामा होगा, फिर यह स्टाइड आपका ग्वीन होते जाएगा, तो फिर आपका बेसिं बहुत सी गंदा देखेंगा, इसका टीफ है कि आप जैसे ही बेसिं का यूज करते हैं, उसक क्लीन कर देखें, यह आप डेली रूटीन में अपने जरूर बलाएं, ताकि आपका बेसिं हमेंसा क्लीन रहे, यह दिछे है हमारा बेसिं क्लीन हो चुका है, तो चलिए, कैसा लगा आज का वीडियो, यह हमारा हैबिट वाला पूरा वीडियो, तो मैं एक एक की आप लोग के साथ सेर कियों कि किस तरह से अपने घर को और्गनाईज कर सकते हैं, डेली रूटिन में कैसे इस हैबिट को आप यूज करके घर को हमेजा नेटर और क्लीन डग सकते हैं, इसे आपका घर हमेजा ही और ठीक लगेगा, तो चलिए, मिलते हैं आप से नेक्ट व्लोग में, अगर वीडियो किसी भी रीजन पर अच्छा लगा तो लाइक और सस्क्राइब हमारे चैनल को जरूर करें, चलिए, मिलते हैं, गो नाइट